Hi everyone, welcome to my world of flower 768। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज की हमारी नई pick a card reading है, Kya Koi Apka Chhupa Hua Dushman Hai? सच में कोई आपका छुपा हुआ दुश्मन है भी या नहीं, वही सब कुछ हम रीडिंग के थ्रू देखेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो पाइल बनाई है, जिसमें फर्स्ट पाइल हमारी रहेगी white crystal stone and second pile है ग्रे स्टोन। दोनों पाइल के ऊपर आपको मेडिटेट करते हुए अपनी एक पाइल चूज़ करनी है। ये एक जनरल रीडिंग है, सभी बातें सभी के साथ Rasonat नहीं करेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प दे रही हूँ, वहाँ जाकर आप अपनी पाइल देख सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ईमेल आईडी के थ्रू पर्सनल रीडिंग बहुत आसानी से ले सकते हो। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पचास रुपये से ही पर्सनल रीडिंग स्टार्ट है। तो बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं और अपने क्वेश्चन का आंसर उनको मिल रहा है। तो आप भी मुझसे आसानी से जुड़ सकते हो और आपके क्वेश्चन के उपाय भी आपको मिलेंगे, इतना याद रखो। अब जो भी लाइव सेशन में जिनको भी क्विकली आंसर चाहिए वो मेंबरशिप में ज्वाइंट हो सकते हैं। मेंबरशिप में ज्वाइंट होने के लिए ज्वाइंट के ऊपर क्लिक करना है और फिफ्टी नाइन रुपीज़ से ही स्टार्ट होते हैं, तो आप आसानी से मेंबरशिप ज्वाइंट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने पाइल वन चूज़ किया है वाइट क्रिस्टल स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या आपका कोई छुपा हुआ दुश्मन है। पाइल वन जिस किसी ने भी चूज़ की है, डिवाइन यूनिवर्स बताइए क्या उनका छिपा हुआ दुश्मन कोई है? यूनिवर्स डिवाइन, आप मुझसे पर्सनल रीडिंग बहुत आसानी से ले सकते हो। पचास रुपये से स्टार्ट होती है। बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं, आप भी आसानी से मुझसे जुड़ सकते हो। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ईमेल आईडी, इंस्टाग्राम और फेसबुक की लिंक दी गई है, वहाँ से सिर्फ मुझे मैसेज करना है और मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा, बहुत ही जल्द, तुरंत ही मिल जाता है। तो चलिए देखते हैं। Universe divine pile one, nine of disc, good, the empress, ten of swords, hmm, queen of swords, three of disc, okay, Six of cup, okay, wheel of fortune, the devil, duality. Bottom of the deck हमारे पास है फाइव ऑफ सोर्ड्स। यहाँ से देखते हैं universe divine, pile one, spirit fox, trust your talent in changing time. Seer, see beyond the current situation. Summer, bask in joy and light. Moon, take note of intuitive message on to month. Release the old and rest. Bottom of the deck हमारे पास है magic guardian, unlock the magic within. Okay, तो यहाँ Kya Koi Apka Chhupa Hua Dushman Hai, हमारा सवाल है, जिसके लिए साइन आए हैं Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Pisces, Scorpio की एनर्जी भी है। यहाँ जो एक एनर्जी है जो सिर्फ यहाँ टेन ट्वेंटी परसेंट ही है, तो वो है एरीज, लियो, सेजिटेरियस। तो इसका मतलब ये होता है जो एनर्जी नहीं होती है तो उसके तरीके से ही जवाब भी मिलते हैं। तो वही है कि Kya Koi आपके जीव, आपका कोई छुपा हुआ दुश्मन है? यस, डेफिनेटली आपके लिए मैं स्टार्टिंग से ही कहना चाहती हूँ कि आपका कोई छुपा हुआ दुश्मन है, ये जिस किसी की भी पाइल है। और यहाँ जो आपका छुपा हुआ दुश्मन है वो क्यों है वो मैं ज़रूर आपको कहना चाहती हूँ। आपके जीवन में बार-बार हालतें कुछ ना कुछ नए क्रिएटिव बनते रहते हैं, बार-बार आपके जीवन में रुकावटें बनती रहती है, बार-बार छोटी-छोटी चीज़ों के लिए भी आपको परेशान होना पड़ता है, बार-बार उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ता है। और ये छोटी-छोटी चीज़ में जो छोटी-छोटी रुकावटें आती है वो आती कहाँ से है, वो क्यों आती है, वो किस लिए आती है? तो यहाँ बार-बार इस तरीके से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। अब मान लीजिए कि वो नेगेटिव कर्मा की साइकिल हो तो वो आपके जीवन में लगातार कोई भी एक साइकिल चलती है उसके, और कभी-कभी कुछ लोगों के जीवन में बहुत सारी नेगेटिव कर्मा की साइकिल चलती है, जैसे कि मेंटली, फिजिकली, इमोशनली, सोशली, हर तरीके की नेगेटिव कर्मा की साइकिल चलती है, वो है। तो इसके साथ यहाँ जो बीच में कार्ड है टेन ऑफ सॉर्ड, इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं नेगेटिव कर्मा की साइकिल तो आपके जीवन में बनती रहती है और ख़त्म होती रहती है। आपके जीवन में उतार चढ़ाव का सिलसिला है, ये जिस किसी की भी पाइल है। और उतार चढ़ाव के सिलसिलों के साथ साथ ये जो छोटी छोटी प्रॉब्लम जिसका आंसर जल्दी मिलता नहीं है, जिसके चलते वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब होता रहता है, बार बार एक महीना ख़राब होना, दो महीने ख़राब होना, तीन महीने ख़राब होना, लगातार दस महीने ख़राब होना, ये ठीक बात नहीं है। तो इसके लिए मैंने आपको स्टार्टिंग से ही जवाब दे दिया है कि आपके जीवन में छुपा हुआ दुश्मन कोई है, डेफिनेटली है। तभी तो आपके जीवन में बार बार रुकावटें आती है, तभी तो बार बार आपके जीवन में कुछ ना कुछ नया क्रिएटिव, कुछ ना कुछ नया क्रिएट होता है, और ये अच्छी बात नहीं है। यहाँ बार बार यहाँ first card nine of disc का आया है, इसका मतलब ये होता है कि आप अपने जीवन में कुछ अच्छी चीज़ें करने जाते हो तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा इमोशनल चीज़ों का, रुकावटों का सामना करना पड़ता है। अब आप अपनी कैरियर और जॉब को या बिजनेस को लेकर अपनी कुछ अपने तरीके से सेट करना चाह रहे हो और उसमें बार बार इमोशनल चीज़ों को से रुकावटें बन रही है, तो ये ठीक बात नहीं है। इमोशनल चीज़ों से रुकावटों का मतलब होता है कि मान लो कि आप कोई जॉब में जा रहे हो और उसमें बार बार जॉब, आप जहाँ जॉब कर रहे हो वहाँ बार बार कोई आपको सुना रहा है या बार बार आपकी कोई इंसल्ट कर रहा है या बार बार आपको हर तरीके से एक मेंटली डिस्टर्बेंस दे रहा है, तो फिर आप कैसे आगे बढ़ोगे? आपने बिजनेस स्टार्ट किया और बिजनेस में कोई कस्टमर ही नहीं आ रहा है, तो ये भी एक इमोशनल चीज़ हुई कि आप अपने तरीके से आगे बढ़ना ज़रूर चाहते हो, लेकिन उसके लिए आप इतनी ज़्यादा एफर्ट भी लगा रहे हो, फिर भी आपको इसका जवाब नहीं मिल रहा है, और ये अच्छी बात नहीं है। ये इस वजह से क्योंकि आपके जीवन में कोई छुपा हुआ दुश्मन है, जिस वजह से ये जो दुश्मन है वो आपका नज़दीकी इंसान है, बहुत ही नज़दीकी, जिनके साथ आपकी गहरे रिश्ते हैं या गहरे रिश्ते थे, थे भी हो सकता है, क्योंकि जिनके साथ आपने बहुत ज़्यादा वक्त बिताया है, कंटिन्यूसली उनके साथ एक आधा जीवन भी बिताया है, इतना जान लो आप। ये जो आपका दुश्मन है वो आपका कहीं ना कहीं कोई रिश्तेदार हो सकता है या कहीं ना कहीं कोई बहुत ही बेस्ट कलीग हो सकता है या बेस्ट फ्रेंड हो सकता है, जिनके साथ आपने काफ़ी सालों बिताए हैं। मैंने यहाँ महीने नहीं कहे हैं या दिन नहीं कहे, काफ़ी सालों आपने उनके साथ बिताए हैं, लेकिन उन्होंने ही आपका ही खा के आपका ही बुरा किया। पहले स्टार्टिंग में उन्होंने देखा आपकी लाइफस्टाइल को, उनको आपकी लाइफस्टाइल बहुत अद्भुत लगी, बहुत अच्छी लगी कि उन्होंने देखा आपके जीवन को कि आपकी लाइफस्टाइल तो बहुत अच्छी है, बहुत बेहतरीन है।
जिसके चलते उनको जलन हुई। जलन की वजह से वो बार बार फिर उनकी जलन बढ़ती चली गई। जैसे जैसे उनकी जलन बढ़ती चली गई, वैसे वैसे उन्होंने आपके जीवन में कुछ ना कुछ छोटी छोटी बातों को लेकर एक बातें क्रिएट करने लगे अपने तरीके से। आपको कुछ नई बातें बताते या ऑलमोस्ट कुछ नई दिशा दिखा देते और आप जो कुछ भी करना चाहते हो उसको वो मना कर देते और आप आप अपने फ्रेंड की या अपने नज़दीकी जो भी इंसान है उनकी बात मानते हुए आप उनकी कहने की वजह से आप अपना फैसला भी बदल रहे थे। तो यही पर्सन है जो आपका छुपा हुआ दुश्मन है। आपने उनकी वजह से बहुत सारे हालातों को पूरी तरीके से कम्प्लीटली चेंज किया है। आपको रियली में हंड्रेड परसेंट सही लगते थे वो फैसले, फिर भी किसी के कहने की वजह से आपने वो चेंज किए हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो पर्सन है आपके जीवन में, वो आपका बहुत कुछ, बहुत ज़्यादा खास रहा है, बहुत ही स्पेशल पर्सन रहा है, जिसके चलते ही आपने उनकी बात सुनते हुए अपने हालातों में फेरफार किया है। वरना इतनी जल्दी कोई किसी इंसान की बात वैसे तो सुनता नहीं है, लेकिन कोई ख़ास और स्पेशल हो तभी कोई उनकी बात सुनता है। यहाँ कुछ लोगों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि आपके नज़दीकी का कोई पर्सन हो सकता है, आपका एक्स भी हो सकता है, आपका बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड एक्स हो सकते हैं, या आपके जिनके साथ बहुत ही गहरे रिश्ते थे वो वो मेल या फीमेल कोई भी हो सकते हैं, जिनके साथ आपके एक फिज़िकली रिलेशन भी थे कुछ लोगों के। मैंने कहा कुछ लोगों के फिज़िकल रिलेशन भी थे और वही आपका छुपा हुआ दुश्मन है। अब वही आपके साथ बदला ले रहा है, वही आपकी हर चीज़ को जानता है, वही आपकी हर चीज़ों को ख़राब कर रहा है, बर्बाद कर रहा है। इस वजह से ही यहाँ बीच में कार्ड आया है समर। इसका मतलब ये होता है कि जिनके साथ आपने ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताया है वही आपका छुपा हुआ दुश्मन है। और यहाँ मून की पोजीशन तो पूरे तरीके से रियल कैरेक्टराइज करती है कि आपके बहुत अच्छे तरीके से पता है कि वो इंसान कौन है, आपके इंट्यूशन को पता है, आपको पता है, लेकिन आप उनको इग्नोर करते हो। नहीं नहीं वो हो ही नहीं सकता है, इतना ज़्यादा आपको उनके ऊपर बिलीव है, बहुत ज़्यादा विश्वास है। इस वजह से ही शायद ये कार्ड आपके लिए लास्ट में आया है, on to one, release the old and dress. आपको कहा जा रहा है कि ये जो आपका दुश्मन है वो आपके पास के लाइफ से ही है, यानी कि अभी की आपने जो भी जीवन में जीवन बिताया है, जिसमें आपको बहुत सारे अपने लोग मिले हैं, जिनके साथ आपने नज़दीकी से रिश्ता निभाया है, उनको अब आपको रिलीज़ करना है। अभी आपको उनको छोड़ना ही है, अभी उनको आपको आपको उनसे दूर हो जाना है, तभी आपकी लाइफस्टाइल अच्छी हो सकती है, वरना नहीं हो सकती है।
ये कोई भी जो भी पुराना पर्सन है जो अभी दुश्मनी निभा रहा है, उनसे दूर हो जाइए कैसे भी करके, उनके साथ कैसे भी करके दोस्ती तोड़ दीजिए या कैसे भी करके उनके से दूरी बनानी ही है आपको, वरना वो बहुत ज़्यादा धक देगा, बहुत ज़्यादा परेशान करेगा, आपके जीवन में डिस्टर्बेंस क्रिएट करता ही रहेगा, आपकी लाइफस्टाइल डिस्टर्ब होती ही चली जाएगी। इस वजह से ही शायद ये शेर आया है। आपको बार बार कहा जा रहा है कि आपके सामने ही आपका दुश्मन है, उनको देखना सीखिए। इस वजह से फर्स्ट कार्ड आया है स्पिरिट फॉक्स। इसका मतलब ये होता है कि दिमाग से, सूझबूझ से, अपनी आवड़त से, अपने टैलेंट से काम लोगे तो इस दुश्मन के बारे में भी पता चल जाएगा और आपके काम भी सही बनने लग जाएंगे, क्योंकि आप शांति से, सूझबूझ से अपने अपने डिसीज़न अपने खुद के तरीके से लेते हो तो आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता है। आपको किसी के बातें नहीं सुननी है, आपको अपने डिसीज़न के ऊपर खरे उतरना है। यहाँ फॉर आपने चूज़ किया है लाइट क्रिस्टल स्टोन। ये भी यही दिखाता है कि आपका छुपा हुआ कोई दुश्मन है जो आपके सामने ही है। इस तरीके से क्रिस्टल, क्रिस्टल ये आप ध्यान से देखो तो आर पार दिख रहा है। इसका मतलब ये होता है पारदर्शक, आपके सामने ही है, आपके अपनी दिशा में ही है, रूबरू में ही है, आपके नज़दीकी ही है। इसको ढूंढ निकालिए। यह है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने पाइल टू चूज़ की है ग्रे स्टोन, तो चलिए देखते हैं कि Kya Koi Apka Chhupa Hua Dushman Hai?। पाइल टू जिस किसी ने भी चूज़ की है, डिवाइन यूनिवर्स बताइए क्या कोई उनका छुपा हुआ दुश्मन है। यूनिवर्स डिवाइन पाइल टू। आप मुझसे पर्सनल रीडिंग बहुत आसानी से ले सकते हो, पचास रुपये से ही स्टार्ट होती है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है इंस्टाग्राम, फेसबुक और ईमेल की। वहाँ जाकर आपको सिर्फ मुझे मैसेज करना है और मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा और वो भी तुरंत मिल जाएगा। चलिए देखते हैं पाइल टू, क्या कोई आपका छुपा हुआ दुश्मन है वाकई में। Queen of disc, justice, U and Y, ten of cup, eight of cup, the hermit, seven of disc, The magician, the moon. Universe last में the moon क्यों है? सिक्स ऑफ डिस्क, अच्छा, balance. Bottom of the deck हमारे पास है the star. यहाँ से देखते हैं, white witch be the light, direction guardian choose your path, hunter track down your fears and desire, sun enjoy success and happiness, mountain stand your ground. Okay, तो ये है बॉटम ऑफ the deck हमारे पास है eagle, see from a higher perspective. Okay, यहाँ साइन आई है वो है Cancer, Pisces, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, permanent energy है। यहाँ एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी बहुत ही कम है और वो है सिर्फ नॉर्मली फिफ्टी परसेंटेज। और यहाँ हम्म, एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी बहुत ज़्यादा कम है, जो मैंने आपको बताई है फिफ्टी परसेंटेज ही है। इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं आपकी जो भी स्वाभाविक प्रकृति है या आपकी नेचुरल पर्सनालिटी है उसमें जानबूझकर बाधाएं बन रही है। एक सफलता मिलने में आपको वक्त लगता है, चांसेस आपको कम ही मिलते हैं, अपॉर्चुनिटी कम मिलती है। आप खुद सोच में पड़ जाते हो कि ऐसा क्यों होता है। दूसरों के जीवन में तो सफलताएं, अपॉर्चुनिटी, मौके बार बार बनते रहते हैं, उनके जीवन में हर तरीके के सुख भी आते हैं, हर तरीके की अपॉर्च-, हर तरीके की सफलता उनको मिलती है, लेकिन मेरे ही जीवन में आखिर ऐसा क्यों होता है कि हर तरीके से मुझे वाकई में कुछ समझ नहीं आता। यहाँ टेन ऑफ कप की एनर्जी आई है। इसका मतलब ये होता है कि फिफ्टी परसेंट लोगों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि आपके जीवन में कोई भी छुपा हुआ दुश्मन नहीं है।
और 50% लोगों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि आपके जीवन में कोई छुपा हुआ दुश्मन ज़रूर है, क्योंकि यहाँ आपकी बीच में जो कार्ड आया है व्यू एंड वाई, इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं जिन लोगों के जीवन में परिस्थितियाँ बार बार ख़राब हो रही है, इमोशनल वाइज वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आ रहे हैं, बहुत सारी छोटी छोटी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, बार बार कोई बीमार पड़ रहा है, बार बार किसी की तबीयत ख़राब हो रही है, बार बार कुछ ना कुछ ऐसी इमोशनल चीज़ें हो रही है, बार बार गिरना या इंजरी होना या बार बार लगना, बार बार कुछ ना कुछ घटित होना, ये कुछ ऐसे ही नहीं होता है, इतना याद रखो। इस वजह से मैंने कहा कि कुछ लोगों के जीवन में छुपा हुआ दुश्मन नहीं है और कुछ लोगों के जीवन में छुपा हुआ दुश्मन है। तो 50% लोगों के जीवन में जो छुपा हुआ दुश्मन नहीं है उनके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल बातें करना चाहती हूँ। तो जिनके जीवन में 50% लोगों के जीवन में जो छुपा हुआ दुश्मन नहीं है, उसका रीज़न ये है कि आपके जीवन में कहीं हद तक व्यू एंड वाई की परिस्थितियाँ चलती है। व्यू एंड वाई का मतलब होता है कि उतार चढ़ाव का सिलसिला आपके जीवन में आता है, बनता है, चला जाता है। ये एक नॉर्मल सिस्टमेटिकली कर्मा की पोजीशन है कि नॉर्मली कार्मिक कुछ चीज़ों में, कुछ परिस्थितियों में कर्मा होना, जिसके चलते कर्मा बनना और फिर वो कर्मा पूरी तरीके से साफ भी हो जाना और आगे चलकर परिस्थितियाँ ठीक भी हो जाना, अच्छी भी हो जाना। तो यहाँ आपके जीवन में सिर्फ नॉर्मल कर्मा है, वो बनते हैं, आते हैं, जाते हैं, इस तरीके से आपके जीवन में लगातार होता है। तो आपके जीवन में कोई भी छुपा हुआ दुश्मन नहीं है। उसके लेकर यहाँ मैं यही कहूँगी कि कैसे भी करके अपनी नेगेटिव कर्मा की साइकिल को क्लीन बनाने की कोशिश करिए। इसका मतलब ये होता है कि अपने कर्मा के लिए बहुत ज़्यादा संघर्ष कीजिए, बहुत ज़्यादा मेहनत कीजिए और अपनी ख़राब परिस्थितियों में से बाहर निकलने की कोशिश करोगे तो आप आसानी से उसमें से निकल आओगे। और नेगेटिव कर्मा की साइकिल कितनी भी लंबी हो, लेकिन हम अपनी मेहनत से उसको छोटी कर सकते हैं, वो हमारे हाथ में है। ये जो हाथ में जो भगवान ने रेखाएं बनाई हैं वो ऐसे ही नहीं है। यहाँ आप मेहनत करोगे तो आपके जीवन के कर्म ऑलमोस्ट दूर होते चले जाएंगे, इतना याद रखो। इस वजह से मैंने कहा है कि आपके जीवन में किसी भी तरह कोई भी छुपा हुआ दुश्मन नहीं है। अब यहाँ जिन लोगों के जीवन में छुपा हुआ दुश्मन है, जो 50% लोग हैं, उनके लिए मैं कहना चाहती हूँ कि आपके जीवन में बार-बार मून की पोजीशन क्यों बनती है, बार-बार एट ऑफ कप की पोजीशन क्यों बनती है। आप में से कई सारे लोगों के जीवन में इमोशनल वाइज परिस्थितियाँ बहुत ज़्यादा ख़राब है, इतना जान लो। कोई किसी का सपोर्ट नहीं है, बार-बार किसी के साथ सेपरेशन हो जाता है, किसी भी लोगों के साथ एक रिश्तेदारी अच्छी निभा नहीं पाते हो, लोगों के साथ भी अच्छा व्यवहार नहीं रख पाते हो, अचानक ही आपको गुस्सा आ जाता है, आप खुद भी सोच में पड़ जाते हो कि मुझे गुस्सा क्यों आया।
सामने वाली परिस्थितियाँ तो इतनी ज़्यादा ख़राब नहीं है कि मुझे गुस्सा होना चाहिए, तो बार बार में मुझे गुस्सा क्यों आ रहा है? ये बार बार कुछ ना कुछ हानि होना, दुख पहुंचना, बार बार एक वक्त बुरा लगना, बार बार एक नेगेटिव एनर्जी लगना, बार बार एक परेशानियाँ हो, डिस्टर्बेंस हो, ऐसा महसूस होना, तो इतना जान लो कि आपका छुपा हुआ दुश्मन है और वो आपके जीवन में ऑलमोस्ट है, जिसके चलते आपके जीवन में आपको अपने डर का सामना करना है, अपने जीवन के लिए लड़ना है, संघर्ष करना है। तो आप इस छुपे हुए दुश्मन को पूरी तरीके से जान सकते हो, इतना याद रखो। यहाँ आपको अपने छुपे हुए दुश्मन को जानना हो तो बार-बार यहाँ आपकी परिस्थितियाँ बार-बार आपको अवगत कराती है कि आपका दुश्मन कहीं ना कहीं आपकी परिस्थितियों को ख़राब कर रहा है। वो समय को ख़राब नहीं कर सकता, समय अपने तरीके से ही चलता है। वो सिर्फ हमेशा दुश्मन परिस्थितियों को ही ख़राब कर सकता है, इतना याद रखो। और वो आपकी परिस्थितियों को ख़राब कर रहा है, तो आपको अपनी परिस्थितियों को भांपने की ज़रूरत है। और आपकी परिस्थितियों के बारे में कितने लोगों को पता है, इसको लेकर आप कैलकुलेट कीजिए। जिन जिन लोगों को पता है उनके साथ आप बातचीत करेंगे, उससे ही आपको पता चल जाएगा कि इसमें से आपका दुश्मन कौन है और वही आपका छुपा हुआ दुश्मन है। इतना याद रखो। मैंने बहुत आसानी से आपको समझाया है, तो आपको ज़रूर पता चल जाएगा कि आपका छुपा हुआ दुश्मन ऑलमोस्ट कौन है। यहाँ आपने ग्रे स्टोन चूज़ किया है, इसका मतलब यही होता है कि यस, कुछ लोगों के जीवन में ग्रे की तरह एक बार बार ग्रे आपने देखा होगा, एक धुंधला सा दिखना, तो वही है कि आपके जीवन में कर्मा की वजह से ही कुछ चीज़ें आवागमन की है, कुछ चीज़ें बदलती रहती है, उसको आपको संभालना है तो सब कुछ ठीक हो जाएगा और आप अपने जीवन में मैजिशियन की पोजीशन में भी बन सकते हो, आ सकते हो, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपकी मेहनत हंड्रेड परसेंट लगातार कंटिन्यूसली रही तो आप मैजिशियन की पोजीशन में आ जाओगे, आपके पास जीवन का सब कुछ होगा, इतना याद रखो। अब जिन लोगों के जीवन में छुपा हुआ दुश्मन है उनके लिए मैं कहना चाहती हूँ कि आपके आसपास के जो भी बुरी सोच वाला कोई इंसान है, जिनके दिल में बहुत ज़्यादा एक काले की तरह, यानी बहुत ज़्यादा बुरी और गंदी नीच सोच है आपको लेकर, उसको आपको खुद से ही जान लेना है, खुद से ही पकड़ना है। कोई आपको कहने नहीं आएगा कि मैं आपको परेशान करता हूँ, मैं आपको हैरान करता हूँ, मैं आपको डिस्टर्ब करता हूँ। आपको खुद ब खुद उसको ढूंढ निकालना है। जो मैंने आपको ट्रिक बताई है उसके मुताबिक चलोगे तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि आपका रियली में छुपा हुआ दुश्मन कौन है। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye.